अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं अस्मा अंजुम। अभी आपकी MAHATET की नोटिफिकेशन आ गई है और आपका टेंथ नवंबर को एग्ज़ाम है। तो हम प्रैक्टिस कर रहे हैं कुछ क्वेश्चंस लेके, प्रीवियस पेपर लेके। तो अभी उर्दू के कुछ क्वेश्चंस लेते हैं हम ग्रामर के। अब इसके जो पहले के क्वेश्चन है वो पहले वाले क्लास वन है, आप वहाँ जाकर देख सकते हैं यूट्यूब पर, उर्दू क्लास वन लिखा हुआ है। चलिए यहाँ से क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है कि शेर की सनत पहचानिए। तो अगर आपने पेपर्स को अच्छे से एनालिसिस किए होंगे तो आपको पता है कि सनत पे एक क्वेश्चन तो भी आपको पूछा जाता है, तो आपको सनत पहचानना है। अदब ही इंसान इंसान है, अदब जो ना सीखे वो हैवान है। ये तो बिल्कुल सही बात है। तो अब इसमें क्या है, तो देखिए यहाँ पे इंसान और हैवान दो अपोजिट वर्ड यूज़ हुए हैं, है ना। तो ये तनाज़ है, तजाद है, सनत मुबालगा नहीं है, ये सनत तजाद है ये, है ना। एक दूसरे के क्या है, मुतज़ाद है, और तशबीह भी नहीं है और ना इस्तिआरा है ये। तो ये सनत तजाद है, यानी कि क्या, जहाँ पे शायर अपने शेर में दो ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करता है जो एक दूसरे की क्या होते हैं, ज़िद होते हैं, तो उसे क्या कहा जाता है, सनत तजाद। तो ऑप्शन नंबर सेकंड राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुहावरे के मायने बताइए। आपको मुहावरे के मायने बताना है। सुर्ख रूह होना, सुर्ख रूह होना यानी कि क्या, गुस्सा होना, लाल होना, कामयाब होना या वादा पूरा करना। तो सुर्ख रूह होना यानी कि क्या है, कामयाब होना, आगे बढ़ना, अचीव करना कुछ। तो ऑप्शन नंबर थर्ड राइट होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन यहाँ पे कि जुमले में अलामात औक़ाफ़ पहचानिए। काश मैं परिंदा होता। तो यहाँ पे आपको पहचानना है कि इसमें ये कौन कौन से पंक्चुएशन मार्क का यूज़ हुआ है। काश मैं परिंदा होता, तो यहाँ पे फ़जाइया, अब आप देखिए यहाँ पे स्टार्टिंग में ही फ़िजाइया ये निशान है, है ना। तो अब यहाँ वावलैन का तो सवाल ही नहीं, वावलैन का सवाल ही नहीं है। अब यहाँ पे आप दो चीज़ें देखेंगे, ये दो ऑप्शन आपके पास बच रहे हैं। एक तो वावलैन फ़जाइया निशान और यहाँ पे ख़त्मा है क्या देखना है, और फ़जाइया निशान और ख़त्मा देखना है। अब इसमें कौन सी चीज़ दी गई है, तो देखिए यहाँ पे वावलैन है, यहाँ पर भी है वावलैन। अब देखिए यहाँ पे ना एक और बात आप नोटिस कर सकते हैं कि यहाँ उन्होंने वावलैन लिख लिए। अब हम अगर जल्दी जल्दी पढ़े तो, तो इसलिए थोड़ा सा ना केयरफुली पढ़ लेना। अब यहाँ पे वावैन है, यहाँ पे वावैन है, तो ये देखिए पहले वावैन है, पहले वावैन है, एक्सक्लेमेटरी मार्क है, फिजाइया निशान है, फिजाइया निशान है, और यहाँ पे ख़त्मा होगा, वो ख़त्म होगा। ये निशान यहाँ पे नहीं शो हो रहा है तो ख़त्मा भी यहाँ पर है। तो ये है, तो सिर्फ दो चीज़ें, वक्फ़ा तो यहाँ है ही नहीं इसलिए कैंसिल हो गया। फिजाइया निशान से पहले क्या है, वावलैन है, तो यहाँ पे ये भी कैंसिल हो गया। तो ऑप्शन नंबर सेकंड क्या रहेगा फिर हमारा राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, शेर मुकम्मल कीजिए। अब ये शेर को मुकम्मल करना है। आदमियत का सबक भूल रही है दुनिया डैश। अब आगे का क्या रहेगा कि गम के मारों को कलेजे से लगाया जाए, दिल से बिछड़े हैं उन्हें फिर से मिलाया जाए, आमद सुबह का पैगाम सुनाया जाए, ये सबक अज़ नौ उसको पढ़ाया जाए। तो ज़ाहिर बात है कि आदमियत का सबक भूल रही है दुनिया, तो उन्हें क्या करेंगे, ये सबक फिर से पढ़ाएंगे, है ना। तो शेर हमारा कैसे कंप्लीट था वो, और क्या शेर है कि ये सबक अज सर नौ उसको पढ़ाया जाए। तो आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर फोर। वो जुमला जिससे हैरत, अफसोस, खुशी, ख्वाहिश या गम का इजहार होता है उसे क्या कहते हैं? अमरिया जुमला नहीं, इसमें तो हुक्म दिया जाता है। इस्तिफ़ामिया जुमला नहीं, इसमें सवाल पूछा जाता है। बयानिया जुमला नहीं, इसमें कोई एक सिर्फ बात बयान की जाती है। फ़िजाइया जुमला ये राइट है, ऐसा जुमला जिसमें हैरत, अफसोस, खुशी वगैरह ज़ाहिर होती है वो फ़िजाइया जुमले कहलाते हैं। नेक्स्ट है वो जुमला जिसमें रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारक, सीरत पाक को बयान किया जाता है वो क्या कहलाती है? तो वो नात कहलाती है। हम्द अल्लाह ताला की तारीफ़ है, इसलिए ये आंसर नहीं है हमारा। नात है जिसमें प्यारे नबी के बारे में कोई चीज़ बयान की जाती है, सीरत को बयान किया जाता है, या प्यारे नबी के बारे में जो शेर होते हैं तो उसे हम नात कहते हैं, जिसमें प्यारे नबी के बारे में बोला जाता है। तो आंसर था हमारा option number second. Next question है, मुखम्मस के हर बंद में कितने मिसरे होते हैं? पाँच, पाँच मिसरे रहेंगे। अच्छा, एक और चीज़ यहाँ पे ना ऊपर देखिए, ऊपर के क्वेश्चन में क्या था, हमद नात मिसरा है ना, और कसीदा भी है। तो मिसरा क्या है कि मिसरे में क्या रहता कि किसी ख्याल को ना तसलसल और रब्त के साथ जब पेश करते हैं तो ये मिसरा रहता है। और कसीदा किसको कहते हैं कि किसी भी बुजुर्ग बुज़ुर्ग है, बादशाह है, अमीर है वगैरह की तारीफ़ जब एक नज़म के फॉर्म में तारीफ़ बयान की जाती है तो वो कसीदा होती है।
ये बताना भूल गई थी मैं अभी आपको। तो आंसर हमारा इसका क्या था? पांच मिसरों वाली नज़म रहेंगी वो। वो लफ्ज़ जो किसी लफ्ज़ या इस्म ज़मीर का किसी दूसरे से रिश्ता या ताल्लुक़ ज़ाहिर करे, यानी कि कि कोई ऐसा लफ्ज़ जो किसी दूसरे लफ्ज़ के या फिर ज़मीर के साथ दूसरे लफ्ज़ का कोई रिश्ता या ताल्लुक़ बयान करे, वो क्या है? हुरूफ़ जार है, हुरूफ़ अतफ़ है, हुरूफ़ खम खमरी और खमरी और हुरूफ़ इज़ाफ़त। थोड़ा छोटा कर देते, हुरूफ़ इज़ाफ़त। तो देखिए ये होगा हुरूफ़ जार जो क्या करता है, पेन सेलेक्ट कर लेते हैं। हुरूफ़ जार जो क्या करता है कि किसी भी इस्म या ज़मीर का दूसरे के साथ ताल्लुक़ या रिश्ते को बयान करता है तो वो होता है हुरूफ़ जार। तो हुरूफ़ अतफ़ नहीं है, हुरूफ़ क़मरी भी नहीं है, ना ही हुरूफ़ इज़ाफ़त है, है ना। तो वो हो गया ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा राइट। दर्ज ज़ैल से क्या क़सीदे का जुज़ नहीं है? तो क़सीदे के जितने पांच जुज़ जो होते हैं उनमें से कौन नहीं है या पहचानना है। गुरेज़, मदा, सरापा और हुस्न तलब। तो सरापा नहीं है, क्यों? क्योंकि सरापा मसनवी में इस्तेमाल होता है, ये मसनवी में इस्तेमाल होता है ना सरापा, मसनवी जो नज़म की क़िस्म है, तो ये हमारा आंसर नहीं है। तो देखिए जो एक क़सीदा होता है तो उसमें सबसे पहले ना तशबीब होती है, फिर गुरेज़ होता है, फिर मदा होता है, फिर हुस्न तलब होता है और फिर दुआ कर दी जाती है। तो आंसर हमारा क्या है? ऑप्शन नंबर थर्ड। रूप किसकी रुबाइयों का मजमुआ है? रुबाई यानी कि, कि चार मिसरों वाली नज़्म को कहते हैं। तो किसका है रूप? ये फ़राख गोरखपुरी का है। अभी देखिए mahatet की ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही बैचेस ऑलरेडी चल रही है और एक जो नई बैच और स्टार्ट हुई है वो आज 11 सितंबर से स्टार्ट हो गई है। आज ही से ये न्यू बैच स्टार्ट हो गई है। मॉर्निंग में टाइम है इसका, दो बैचेस है, एक मॉर्निंग में है एट ए एम से इलेवन ए एम तक और दूसरी बैच है टू पी एम से फाइव पी एम तक। तो दो बैचेस चल रही है mahatet की। तो आज की जो बैच थी इलेवन सितंबर की, ये मॉर्निंग में स्टार्ट हुई है, ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही हैं। यहाँ डेली लाइव लेक्चर है, आपके लिए रिकॉर्डेड लेक्चर भी अवेलेबल हो जाते हैं। ऑल सब्जेक्ट के नोट्स, मॉक टेस्ट वगैरह सारी चीज़ अवेलेबल हो जाएंगी और आपका कंप्लीट सिलेबस पूरे पेपर सॉल्यूशन के साथ, टेस्ट सीरीज़ के साथ आपका एट नवंबर तक कंप्लीट हो जाएगा सारा का सारा। और यहाँ ऑफलाइन के लिए एड्रेस दिया गया है, अगर आप अपीयर स्टूडेंट है, डीएड या बीएड, तो भी आप ये देंगे क्योंकि ये आपके लिए भी वैलिड है। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और ये पेड बैच रहेंगी, इसकी फ़ीस है तो ये पेड बैच रहेंगी और इंशाल्लाह आपको इससे ज़रूर बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा क्योंकि लास्ट टाइम जब mahatet हुआ था बहुत सारे स्टूडेंट अपने पास से पास आउट हुए हैं और उसके अलावा जो सेकंड टेट हुआ है उसमें 110 के अभी अबव स्टूडेंट गए विथ इंटर विदाउट इंटरव्यू के हमने काउंट किए, विथ इंटरव्यू के अभी काउंटिंग में नहीं किए हैं ना। तो बहुत सारे बच्चे गवर्नमेंट जॉब पर भी लग गए हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और ज्वाइन कीजिए बैच को। अल्लाह हाफिज़।